हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए कच्चे आम की ऐसी सब्जी जिसे साल भर तक स्टोर कर सकते हो, बनाने का बिल्कुल डिफरेंट तरीका। इस तरीके से इतनी टेस्टी कच्चे आम की सब्जी बनेगी कि आप अंगुलियां चाट चाट कर खाओगे। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। कच्चे आम की सब्जी बनाने के लिए आपको छः मीडियम साइज़ के कच्चे आम लेना है और इसी के अकॉर्डिंग अपन सारा मेजरमेंट देखेंगे। कच्चे आम में बहुत टाइप की वैरायटी आती है कच्चे आम की, आप कोई सा भी कच्चा आम ले सकते हो। और ऐसे आपको क्यूब कट कर लेना है कच्चे आम के। अगर किसी के बीच में ऐसे गुठली हो तो उसको निकाल देना है। हमेशा आप क्या कीजिएगा, कच्चा आम कट करने में थोड़ा सा ऐसे प्रॉब्लम होती है घर पे, तो जो मार्केट में से अपन लेकर आते हैं उसी टाइम आप इसे कटवा लीजिएगा। और अब नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में पानी लेंगे, तीन चार गिलास, हाफ चम्मच नमक की और थोड़ी सी क्वांटिटी में टर्मरिक पाउडर। टर्मरिक पाउडर नमक को पानी में मिलाकर जो अपन ने कच्ची केरी कट की है वो सारे इसमें ऐड करेंगे और इन्हें बॉईल कर लीजिएगा। ये बहुत ही जल्दी उबल जाती है, आपको बहुत ज़्यादा इसे उबालना नहीं है। जब तक ये बॉईल होगी तब तक इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़के के लिए क्या करना है, नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में अपन ऑयल ऐड करेंगे, दो टेबल स्पून। ज़्यादा तेल मत लीजिएगा और तेल को गर्म कर लेंगे। मसाले में आपको क्या क्या लेना है, दो चम्मच मेथी दाना और मीठे नीम के पत्ते हो, फ्रेश हो तो फ्रेश ले सकते हो, मेरी तरह ऐसे सूखे हुए नीम के पत्ते हो, मीठे नीम के पत्ते वो ले सकते हो। एक टीस्पून जीरा, एक चम्मच सौंठ का पाउडर, दस पंद्रह काली मिर्च और कलौंजी चुटकी भर, और इन सभी को डालकर इन्हें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जलाना नहीं है आपको, हल्का सा इनका गोल्डन ब्राउन कलर होने देंगे। ये सारे मसाले फ्राई हो चुके हैं और फ्राई हो जाने के बाद ये देखिए मेथी दाना, इनका कलर कितना सुंदर आया है। एक चम्मच हल्दी पाउडर के साथ पानी ऐड करेंगे। इससे क्या होगा कि ये जो हल्दी पाउडर है और मसाले ऐड करेंगे वो जलेंगे नहीं। डेढ़ चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। मेरा लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर डेढ़ चम्मच ऐड कर रही हूँ। अगर आपका लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा स्पाइसी हो तो आपको कम क्वांटिटी में ऐड करना है। और इस सारे मसाले को मिलाकर पका लेंगे। मसाला पक चुका है, तेल भी ऊपर आ चुका है। अब इसमें अपन आंख बंद करके एक गिलास पानी का ऐड कर देंगे।
और इसमें एक बार उबाल आने देंगे। केरी बॉईल करने का जो अपन ने अधूरा काम छोड़ा है, अब उस पर भी ध्यान दे लेते हैं। कच्चा आम बॉईल हो चुका है, अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे। आपको उतना ही बॉईल करना है, ऐसे हाथ से दबाने पर दब जाए और पानी में से निकाल कर जो अपना ये मसाला है उसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा मसाले में भी केरी का रस चला जाए तो मैं क्या करूँगी, तीन चार केरी को ऐसे फोड़ दूँगी। आप मैश करने वाला कोई भी टूल ले सकते हो। और ये देखिए तीन चार को मैंने इसमें फोड़ लिया है। अब बाहर निकाल लेंगे इस मैश वाले टूल को। कच्चे आम में ज़्यादा खटास रहती है तो आपको दो तीन चम्मच इसमें शक्कर की ऐड करना है। शक्कर में मीठापन है, थोड़ी सी अपन ने लाल मिर्च भी ज़्यादा ऐड की है तो हल्का सा तीखा है। कच्चे आम में खट्टापन रहता है तो खट्टापन है इसमें। ये सब्ज़ी जब ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, इन तीनों का अनुपात बराबर रखते हैं। ना तो इसमें ज़्यादा मीठा होना चाहिए, ना ये ज़्यादा खट्टी होनी चाहिए, ना ये तीखी होनी चाहिए। इसमें एक बार उबाल आ चुका है, अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे। ये लीजिए अपनी केरी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे केरी की सब्ज़ी भी बोल सकते हो, keri ki launji भी कह सकते हो, या फटाफट बनने वाला कच्चे आम का अचार भी बोल सकते हो।